मैं एल आर बाली, मुख्य मार्गदर्शक ऑल इंडिया समता सैनिक दल, आपको बताना चाहता हूँ कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एक क्रांतिकारी योद्धा थे। योद्धा शब्द मैंने इसलिए इस्तेमाल किया है कि कोलंबिया यूनिवर्सिटी ने उनके लिए वेलिएंट यानी बहादुर योद्धा का शब्द उन्नीस सौ बावन में इस्तेमाल किया, जब उनको एल एल की डिग्री दी गई। हमारे देश के अंदर छुआछात इतनी थी कि गांव के बाहर बस्तियां अलग, पीने के स्रोत अलग, शमशान घाट अलग, यानी एक अलगवाद, सेग्रीगेशन अलगवाद हमारे देश में था और ये अंग्रेज़ के समय में भी कायम रहा है। मराठा राज में यहाँ तक था कि एक अछूत को मुंह में हांडी बांधकर और पीठ पे पीछे झाड़ू बांधकर चलना पड़ता था, ताकि थूकना हो तो उस बर्तन में थूके और जब वो चले तो उसके साथ साथ झाड़ू सफाई करता जाए। इतने हमारे देश में छुआछात थी। बहुत पीर पैगंबर औलिया अवतार आए, लेकिन ये हालत नहीं बदली। जब बाबा साहब अम्बेडकर मैदान में उतरे तो उन्होंने ना केवल छुआछात को संविधान के अंदर अनुच्छेद सतारह में एक जुर्म, एक अपराध करार दिया, जिसको सजा जो करेगा छुआछात उसको सजा दी जाएगी। और बाबा साहब के संघर्ष के कारण, उनके क्रांतिकारी संघर्ष के कारण हमारे देश के जो सबसे बड़ा बड़ा हमारे देश का सबसे बड़ा ओहदा है राष्ट्रपति का, उसमें के आर नारायणन साहब राष्ट्रपति बने। हमारे देश की सबसे बड़ी जो न्यायालय है, अदालत है, सुप्रीम कोर्ट, उसके चीफ जस्टिस के जी बालाकृष्णन बने। इसी तरह यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन जो तमाम लोगों को, शिक्षा केंद्रों को पैसा देता है, उसके अध्यक्ष एस के थोराट बने। ये बहुत बड़ा एक क्रांतिकारी नतीजा था। तो इस तरह से सम, हमारे देश के अंदर बाबा साहब अम्बेडकर ने छुआछात को ना केवल एक जुर्म करार दिया, बल्कि उसके नतीजे पर बहुत सारे लोग जो है बहुत आला आला स्थानों पे पहुँचे और आज भी पहुँच रहे हैं। इसके बाद सामाजिक क्रांति जो है उसमें बाबा साहब अम्बेडकर ने हिंदू कोड बिल के द्वारा और भी बहुत सारे कानूनों के द्वारा, संविधान के द्वारा उन्होंने स्त्री को मर्द के बराबर अधिकार दिए। और उसका नतीजा ये हुआ कि हमारे देश के अंदर श्रीमती प्रतिभा पाटिल राष्ट्रपति बनी, हमारे देश के अंदर श्रीमती इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी, हमारे देश के अंदर मुख्यमंत्री ममता बनी और और मायावती भी मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की बनी। मंत्री तो बहुत औरतें हैं और नाना प्रकार के ओहदों पे वो आजकल हैं। फौज में भी उनको बहुत आला आला ओहदों पे अब जाने का मौका मिला है। तो ये सामाजिक क्रांति जो थी, उसमें एक सबसे बड़ा जो हमारे देश के अंदर एक बहुत ही बराबरी का एक अधिकार दिया गया, वो हिंदू कोड बिल में दिया गया, जो बाद में छोटे छोटे टुकड़ों में पास हुआ। पहले हमारे देश में जात पात तोड़ की शादी नहीं हो सकती थी। ये हिंदू कोड बिल ने कहा कि जात पात तोड़ की शादी हो सकती है और कानूनी तौर पर वो जायज़ है। ये बहुत बड़ी बात थी, ये बहुत बड़ा इनकलाबी कदम था। इसके बाद राजनीति की बात करें, राजनीति में गिने आज़ादी से पहले गिने चुने लोगों की वोट का अधिकार था। वोट का अधिकार प्रॉपर्टी से बना था, ज़मीन जायदाद से बना था। बाबा साहब ने इस शर्त को तोड़ा और जो भी बालग है, मर्द है, औरत है, लड़का है, लड़की है, उन तमाम लोगों को वोट का अधिकार दिया और आज करोड़ों लोग हमारे देश के अंदर वोट के अधिकारी हैं, वोटर हैं, मतदाता हैं और एक बड़े से बड़े सरमाएदार की वोट उस गरीब औरत के बराबर है जो सुबह जाती है घास खोदने के लिए और घास खोद करके बेच करके आटा लाती है अपने घर के लिए, उसकी वोट दोनों की बराबर है। दोनों का, उनका दोनों का वजन एक है, दोनों की कीमत एक है। बाबा साहब अम्बेडकर ने ये सवाल उठाया, जब दोनों के वोट का वजन एक है, दोनों की वोट की कीमत एक है, दोनों की वोट का आदर एक है, तो दोनों के अधिकार एक जैसे क्यों नहीं, दोनों को सुविधाएं एक जैसी नहीं। ये बहुत बड़ी क्रांति है। इसके बाद बाबा साहब अम्बेडकर ने सबसे बड़ा काम, संविधान से भी बड़ा काम मैं कहूँगा, बाबा साहब अम्बेडकर ने बुद्ध धर्म जो इस देश में से लगभग 800 साल पहले खत्म हो चुका था, बारहवीं सदी तक इतिहास बताता है हमारे देश में बुद्ध धर्म का दौर दौरा था, बुद्ध धर्म का प्रचलन था, लेकिन उसको कैसे कैसे ख़त्म किया गया ये बहुत अलग सवाल है। बाबा साहब अम्बेडकर ने 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में दीक्षा लेकर के का बुद्ध धर्म को फिर से बहाल किया और उन्होंने कहा, मैं आज नर्क से छूटा हूँ और मेरा नया जन्म हो रहा है। ऐसी क्रांति, सभ्याचारिक क्रांति, सामाजिक क्रांति, धार्मिक क्रांति लाने वाले महान योद्धा क्रांतिकारी बाबा साहब अम्बेडकर ही थे, जिनको पूरे हमारे एक बहुत बड़े लेखक ने, ये हमारे एक बहुत बड़े लेखक ने ये लिखा है कि हमारे देश में बाबा साहब अम्बेडकर ही एक ऐसे महान योद्धा हैं जिनको प्रणाम करना चाहिए, जिनको सलाम करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।